जय हिंद। AWWA army wife welfare association के संबंधित जानकारी में आपको स्वागत है। मैं ex serviceman Ajit Kumar Nanda, retired army clerk. आपको एक जवान अगर मैरिटल डिस्कॉर्ड केस में या मेंटेनेंस केस में अपने पत्नी के द्वारा दिए गए कंप्लेन के द्वारा फंसा हुआ है या प्रॉब्लम फेस कर रहा है, उसके ऊपर जानकारी दूंगा। मैरिटल डिस्कॉर्ड केस आर्मी में आज की डेट में एक कॉमन इश्यू हो गया है। बहुत सारे केस जैसे maintenance allowance, joint counselling, quarter allotment, domestic violence जैसे आरोप आजकल देखने को मिल रहा है। लेकिन सारे केस में सिर्फ एक जवान दोषी है या प्रताड़ित करता है, ऐसे नहीं है। दस केस में से नौ केस सही है, लेकिन एक केस ऐसा भी है जिसमें जवान को झूठा केस में या झूठा आरोप लगाया जाता है, ये देखा गया है। इस तरह से कंडीशन में एक जवान को किस कैसे लीगल प्रोसीजर में इस तरह का सिचुएशन को हैंडल करना है, उसके बारे में आपको मैं ए टू जेड जानकारी दूंगा। अगर एक जवान के खिलाफ उनके वाइफ आवा या आर्मी ऑफिस में कंप्लेंट डालते हैं तो जवान को भी बराबर मौका मिलता है अपनी बात रखने के लिए और अपने को सही प्रूफ करने के लिए। जैसे कि यूनिट में जॉइंट काउंसलिंग होता है बाई प्रोफेशनल काउंसलर, जो कि एक सिविलियन होता है। वो दोनों तरफ की बात सुनने के बाद निष्पक्ष से अपना डिसीजन देता है। उसके बाद यूनिट के कमांडिंग ऑफिसर के द्वारा जवान को एक शो कॉज नोटिस जारी किया जाता है। शो कॉज नोटिस होता है कारण दर्शाओ, जिसमें कि जवान अपने पक्ष रख सकता है क्यों उनके पत्नी को मेंटेनेंस अलाउंस ना दिया जाए, उसके ऊपर अपना बात रखता है रिटर्न में। अगर आप भी आपको शो कॉज नोटिस का रिप्लाई हमारे से बनाना चाहते हो, आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैं बताना चाहता हूँ मेंटेनेंस अलाउंस कैसे कम किया जाता है या रोका जाता है, उसके ऊपर कुछ जानकारी है। मेन मेन हाईलाइट पॉइंट आपको मैं डिस्कस करूंगा। जैसे कि अगर आपकी वाइफ खुद पढ़ी लिखी हो, सक्षम हो, सक्षम हो कमाने के लिए, मतलब गुड एजुकेशनल बैकग्राउंड हो, तो ये एक, एक वैलिड पॉइंट होता है। जैसे उनका कोई सोर्स ऑफ इनकम जनरेटेड हो इन एनी सोर्स, तो ये एक वैलिड पॉइंट भी होता है। मूवेबल प्रॉपर्टी जैसे कार, बस है, जिसमें से वो रेंट ले रही है, भाड़ा अदा कर सकती हैं। इमूवेबल प्रॉपर्टी जैसे कि लैंड है, हाउस है उनके नाम में, जो भाड़ा लेते रेंट ले रही है या उसको लीज में लगाई है, या वो सर्विस करें कोई प्राइवेट या सरकारी सेक्टर में, या खुद ट्यूशन बच्चों का कर रही है, दुकान शॉप खोल के बैठे या कोई भी बिजनेस करें दे, इस सब बैकग्राउंड में उनका मेंटेनेंस अलाउंस को कम या रोका जा भी सकता है। इससे आगे ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।